नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। करोड़पति बनते बनते रह गए, कुछ ऐसा ही हो गया ना। <laughs> क्योंकि क्या बताया यार, हम तो आपको देखो चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के ये चीज पहले से बता रहे थे कि भाई फोमो मत करना, इतने उतावले मत बनना। लेकिन यहां एक प्रॉब्लम जो सबसे ज्यादा निकल के आई वो ये निकल के आई कि एंड टाइम पर एक्सचेंजों ने धोखा दे दिया। और उसमें एक एक्सचेंज नहीं है, कई सारे हो सकते हैं। मेरे पास आज मेरा Telegram पूरा भरा पड़ा है, बस ये पूछो मत, इतना गुस्सा एक्सचेंजों पे निकाला जा रहा है कि पूछो मत। लेकिन वो सही भी है, वो इसलिए सही है कि आप एक चीज बताइए, जब आपके पास सिस्टम अगर अपग्रेड इतना है ही नहीं तो भाई फिर वो चीजें आप कीजिए नहीं, सीधी सी बात है। अगर आपका सिस्टम अपग्रेड है तो आप उस चीज को कीजिए। आप अगर इतना सा झटका नहीं झेल सकते तो सपोज कीजिए अगर बुल मार्केट में जब सबके सब कॉइन्स बढ़ेंगे, सबका अच्छा प्रॉफिट होगा, अच्छा रिटर्न मिलेगा, उस टाइम तो आप हाथ खड़े कर दोगे। यानी प्रॉफिट किसके पास जाएगा? केवल एक्सचेंजों के पास या गिने चुने लोगों के पास। एक आम इन्वेस्टर तो फिर मारा जाएगा। क्यों? एंड टाइम पे एक्सचेंज धोखा दे देगा, आपका डिपॉजिट बंद कर देगा, आपका विड्रॉ बंद कर देगा। क्या करोगे आप? आप केवल उसमें प्राइस बढ़ता हुआ देखते रहो और प्राइस घटता हुआ देखते रहो, आपके हाथ में कुछ नहीं आना। क्यों? जब तक आपके हाथ में आएगा तब तक उसका प्राइस ऑलरेडी नीचे जा चुका होगा। ये cryptocurrency है, यहां सेकंडों में काम होता है। अगर उस टाइम पे हो गया तो बहुत अच्छा, उस टाइम पे नहीं हुआ तो वो मौका दोबारा कभी नहीं आता, यही हकीकत है। लेकिन यहां पर एक्सचेंज जो है धोखा दे जाते हैं। अब अच्छा खासा CoreDAO लिस्ट हुआ सब पे और लोगों ने बाइंग भी कर ली। क्यों? एक्सचेंजों ने बाइंग तो ओपन कर दी, और जैसे ही बाइंग हुई और जब लोगों ने सेल के लिए अपना प्रॉफिट निकालना चाहा, एक्सचेंजों ने हाथ रोक दिया। अब कुछ नहीं कर सकते। अब हमारे सब Telegram पे भरा पड़ा है। अब यहां मैं एक चीज बात करता हूं, मुझे केवल जो एक मैसेज, जो कमेंट आया वो ज्यादातर MEXC के आए, जिसमें यह कहा गया कि इस एक्सचेंज पर सेल भी हो रहा है। तो अब यहां सेल हो रहा है, देखिए मैंने तो यहां कोई ट्रेड लिया नहीं, इसलिए मुझे इस चीज का नहीं पता, मैंने ट्राई भी नहीं, लेकिन मेरे जो कमेंट मैंने देखे उसमें ज्यादातर लोगों ने यही कहा कि यहां पर साहब सेल हो रहा है और हमने प्रॉफिट लिया भी है। तो जिन्होंने भाई सब देखो कमेंट किया है, हो सकता है उन्होंने लिया होगा तभी उन्होंने ऐसा कमेंट किया है। लेकिन हमारे जो मोस्टली छोटे इन्वेस्टर हैं, जो मीम कॉइन्स में ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं, या जो छोटे-छोटे जो स्टार्टिंग में कॉइन्स आते हैं, तो वो ज्यादातर suncrypto exchange से ही लिए जाते हैं। और यहां suncrypto की साहब इतनी वो कहते हैं बस छींचा लेदर कर दी लोगों ने, पूछो मत। मैंने भी ट्वीट किया है बाकायदा उनकी टीम को, लेकिन मुझे उसका कोई रिप्लाई मिला नहीं सफिशिएंट अभी तक। जब मैं वीडियो बना रहा हूं उसके बाद कोई आएगा तो कह नहीं सकते, लेकिन जब मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम तक मेरे पास कोई suncrypto की टीम से रिप्लाई नहीं आया। आखिर ऐसा क्यों किया? अगर आपने किया तो पहले से आपको बाइंग ही नहीं करानी चाहिए थी, क्योंकि लोगों का प्रॉफिट तो चला गया।
भाई जिसका प्रॉफिट अच्छा खासा बीस हजार तीस हजार तक हो गया था थोड़ा सा पैसा लगा के, अब वो आज की डेट में फिर से वही दो हजार तीन हजार पे आ गया। जो एक सफिशिएंट प्रॉफिट निकालने का टाइम था वो तो एक्सचेंज ही खा गए। उस टाइम पर आपने अगर विड्रॉ बंद कर दिया तो उस प्रॉफिट का हमारा तो कोई फायदा है नहीं। वो तो जिसने भाई निकाल लिया उसका तो हो गया, लेकिन जिस एक्सचेंज ने डिसेबल कर दिया विड्रॉल तो उसको तो प्रॉफिट मिलना ही नहीं है भाई, इन्वेस्टर वहां तो मारा गया, वो तो देखता ही रह गया। तो यहां कहीं ना कहीं एक चीज मैं आपसे सिर्फ देखिए ये कहूंगा कि एक्सचेंजों का सबका यही हाल है, जहां जिसका दाव लगता है वही अपनी वो कहते हैं औकात दिखा देता है, सीधी सी बात है। उनको केवल अपने प्रॉफिट से मतलब है, आपका प्रॉफिट हो या ना हो उन्हें उससे कोई मतलब है नहीं। मैं यहां आपको देखिए एक चीज बहुत क्लियर कट अप कहना चाहूंगा, आपने यहां देख लिया मेरे पास 90% जो कमेंट है वो suncrypto को लेकर ही है। तो यहां आपने वो देख ली कि उनमें कितनी कुव्वत है, वो कितना झटका झेल सकते हैं। तो यहां ये क्लियर हो गया कि देखिए suncrypto बहुत ज्यादा बड़ा झटका नहीं झेल सकता। आप यहां पर वही कर सकते हैं कि आप डिवाइड कीजिए। अब यहां पर आप दस पांच हजार का कोई काम करना चाहते हैं तो suncrypto पे उसको रखिए, और कोई बड़ा काम करना चाहते हैं तो आप बाइनेंस पे रखिए, या और जो बड़े एक्सचेंज हैं वहां पर भी रखिए। अब आप एक एक्सचेंज के भरोसे नहीं रह सकते। क्यों? अगर आप एक ही एक्सचेंज पर काम कर रहे हैं, चाहे वो कोई सा एक्सचेंज है, और उसने एंड टाइम पर हाथ खड़े कर दिए, आपका प्रॉफिट सारा खत्म। बेहतर है कि आप अब दो एक्सचेंज रखिए, कम से कम एक नहीं चलेगा तो दूसरा तो चलेगा, कम से कम आपको दूसरी जगह से तो प्रॉफिट मिलेगा। अगर यही कंडीशन है, अब यहां मोस्टली 90% से ज्यादा क्यों क्यों वो लोग suncrypto को ही यूज करते हैं, वो यूजर फ्रेंडली में इसको देखते हैं कि भाई अच्छी तरह हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, सब सब यही सीखते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जब किसी दूसरे एक्सचेंज को यूज करेंगे तो वहां सारी चीजें ऑटोमेटिकली सब धीरे धीरे आप सीख जाएंगे। तो यहां आप यही नहीं कि सब suncrypto के भरोसे ही रहें, क्यों यहां आज लोगों का बहुत लॉस हुआ है, इसलिए मुझे यह बात कहनी पड़ रही है, जबकि मैं suncrypto की तारीफ भी कर चुका हूं। क्यों? तब मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि ये झटका नहीं झेल सकता है, लेकिन आज ये चीज कंफर्म हो गई कि ये बहुत बड़ा झटका नहीं झेल सकता। अगर मान लीजिए आज baby doge कोई 3-4 जीरो अगर वो क्लियर किल कर देता तो मुझे लगता है कि ये तो 2-4 दिन सदमे में चला जाता suncrypto, ऐसा ही होता <laughs> भाई, 2-4 दिन suncrypto की बैंड बज जाती, क्यों इनका तो सिस्टम बैठ जाता। तो बेहतर वही है भाई, आपके लिए एक एडवाइस वही है कि अब आप दो एक्सचेंज यूज कीजिए, आपका प्रॉफिट मरना नहीं चाहिए, आपका प्रॉफिट यहां पर कहीं ना कहीं खत्म हुआ है, इसलिए मुझे यह बात कहनी पड़ी। मैंने यहां तक suncrypto को ट्वीट भी किया, वो ट्वीट का जवाब भी देना जरूरी नहीं समझते। दूसरी बात, बहुत से लोगों ने कहा सर हमने ट्वीट भी किया, उन्होंने हमें ब्लैकलिस्ट ही कर दिया। तो ये तो कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है, बिजनेस में ये चीज नहीं होती कि आपने अगर आपसे कोई सवाल पूछ रहा था आप उसको ब्लैकलिस्ट कर दो, ये तो बहुत ही गलत चीज है।
और खासकर जब आप बहुत से लोगों को हैंडल कर रहे हैं। तो suncrypto की टीम से मैं तो यही कहना चाहूंगा कि भाई आप अपने बिहेवियर को थोड़ा सुधारिए, बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर लोगों ने बॉयकॉट शुरू कर दिया तो फिर आपका बिजनेस खतरे में पड़ जाएगा। तो ऐसी नौबत मत आने दीजिए कि लोग आपका बाइकआउट शुरू कर दें, क्योंकि लोगों पे गुस्सा बहुत है आज के बिहेवियर से कि आपने एंड टाइम पर ऐसा किया जो आपको नहीं करना चाहिए था। आपका सिस्टम अपग्रेड नहीं था तो आपको बाइंग ओपन ही नहीं करनी चाहिए थी। आपका जब ओपन हो जाता, जब आपका सिस्टम अपग्रेड हो जाता, उसके बाद आप बाइंग ओपन करते। तो यहां आपका कुछ नहीं गया, लॉस हुआ है इन्वेस्टर का। तो आप थोड़ा सा यहां पर ध्यान दीजिए, मैं तो आपसे यही कहना चाहूंगा। और इन्वेस्टर से यह कहना चाहूंगा भाई आप अपने हितों के हिसाब से आप अब दो तीन एक्सचेंजों का यूज कीजिए, एक एक्सचेंज के किसी के भी भरोसे मत रहिए, चाहे वो कोई सा भी एक्सचेंज हो, चाहे वो इंडियन हो या इंटरनेशनल हो। आपको दो तीन एक्सचेंज अब रखने पड़ेंगे, जिससे कि अगर एक काम एक जगह नहीं होता तो दूसरी जगह से कीजिए, दूसरी जगह नहीं होता तो तीसरी जगह से कीजिए, क्योंकि एक जगह रहना मतलब खतरे की घंटी। तो देखिए अब कुछ नहीं हो सकता। अब तो अगर जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक तो ये ओपन था नहीं, अब अगर आपका सेल अगर ओपन हो गया है तो देख लीजिए जो भी है। लेकिन मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि भाई थोड़ा सा आप उतावले मत हुआ करिए किसी भी चीज़ के लिए। मैं हमेशा वही कहता हूं और वही चीज़ मैंने वीडियो में पहले भी ये चीज़ बताता रहा हूं। लेकिन अब जो भी है, जो हो गया सो हो गया। अब आपको देखिए जो चीज़ है वो सिस्टम के हिसाब से ही रहना पड़ेगा। बाकी आप जो करोड़पति बनने वाली उम्मीद थी CoreDAO से, वो एक्सचेंज खा गए। वो अकेला एक्सचेंज है, ये नहीं कि अकेला इन्होंने किया, बहुत सारों ने ऐसा किया। तो वो कहते हैं कि सबने एक तरह से <laughs> आपका जो प्रॉफिट था वो गोल गोल कर दिया। खैर जो भी है ये सब चलता है, जिसके हाथ में चाबी होती है वो कुछ भी करता है, वही चीजें हैं सारी। तो आप थोड़ा सा बस ये है कि भाई अपने हिसाब से देखिए क्या करना है आपको। मैं तो यही कहूंगा और suncrypto की टीम से भी यही कहना चाहूंगा कि आप अपने सिस्टम को इस लायक बनाइए कि अगर आपके ऊपर ऐसा कोई प्रेशर आता है तो उसे झेल सकें। अगर आप ऐसा नहीं सिस्टम अपग्रेड कर सकते तो प्लीज इन्वेस्टर्स को पहले सूचना दीजिए कि हम इतने घंटे सर्विस नहीं दे पाएंगे, क्योंकि यहां इन्वेस्टर के फायदा और नुकसान दोनों का कहीं ना कहीं उसको सोचना पड़ेगा। तो इसलिए आप तो पहले इन्फॉर्म कीजिए कि हम भाई ये सेल प्रेशर आएगा, इस वजह से दो घंटे हम आपको सर्विस नहीं देंगे। सीधी सी बात है। अगर आप ये चीज नहीं कर सकते तो बाइंग ओपन नहीं कीजिए, क्योंकि यहां इन्वेस्टर का लॉस होता है, आपका कुछ नहीं जाता। और इन्वेस्टर से भाई मैं तो यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप दो तीन एक्सचेंजों का यूज कीजिए, किसी एक एक्सचेंज के भरोसे मत रहिए। बाकी देखते हैं क्या होता है। जैसे भी suncrypto की टीम से मेरी कोई गुफ्तगू होती है मैं आपसे जरूर शेयर करूंगा, क्योंकि भाई मेरे लिए आप पहले, एक्सचेंज बाद में है, क्योंकि मैं आपके प्रॉफिट के बारे में पहले सोचूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।